अज मेरी बहुत सरसे बहुत अलगअलग टाइप का पार्षेल है तो मैं पार्षेल दिखाऊंगी तो जरूर उसके साथ आप लोग देख सकते हैं मैं दिखाऊंगी नहीं यहां पर बहुत, और लोग दीखाऊंगी नहीं यहां पहले कुछ पार्सल दिखा देती हूँ और उसके साथ कुछ स्टॉक भी दिखांगी जिसका वीडियो मुझे अभी बनाना है तो मैं पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दू यहाँ पर दो पार्सल है जो कलकत्ता में ही डेलिवर होगा यहाँ पर दो पार्सल है जो कलकत्ता में जाएगा कलकत्ता में कैश ओन डिलिवरी चलता है लेकिन यह तो जो पार्सल जाएगा यह उन्होंने पेमेंट कर दिया है क्याशन डिलिवरी के लिए थोड़ा एक्स्टा ज्यादा पैसा लगता है according to distance तो पहले मैं आपको जो दिखाऊंगी वह है मैंने थोड़ा सा पानी यहां पे लिया है मैंने कभी मैं कभी भी वीडियो एडिट बगार ऐसा नहीं करती हुँ होट के ओम्या से थोड़ा हैने क स्टोग मैं यहां से थोड़ा स्टोड़ टो थीन्लिपर उठा लगी यह हमारा टॅने स्टोड ठीक है और उसके साथ में स्ट ब्रोकन का भी कुछ स्टॉक यहां पर ओर हैं देख सकते हैं तो उसका भी मैने दो इसकाँ दो बहुंत ईए दो ब्रोकेन का स्टॉक वाइट तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर दो केजी का पार्सल है फ्रेंस हमारा रसी एक दो पिस था तो मैंने दिया है रेकिन रोल का स्टॉक आएगा नौन स्मोकी वाला कहुत जल्द आएगा और स्मोकी में कच्छे क्रंचे सभी है सभी स्टॉक स्टॉक आएगा तो यह है दो केजी मिक्स क्ले पॉट नौन स्मोकी में रैंडमली मिक्स्ट है और इसके साथ थोड़ा सा मैंने फॉरें क्ले बहुत ही छोटा है फ्रेंस हम इतना चोटा देते नहीं है लिकिन क्या करें और की सब के स्टॉक है यह 350 रुपीज बाला पार्स भी दिया है रसी है गुलक है तो यह अभी का हमारा स्टॉक अब लेवल है जब जैसा स्टॉक रहता है वैसा हम देते हैं यहाप एट पार्सल है जिसमें टाइनियेस्ट पॉट है इसका स्टॉक मैंने अभी पानी में डाला है और यह सॉप्ट है हार है मैं दिखा दूगी यह जो क्ले बॉल आप देख रहे हैं यह बहुत ही कम है ओडर के हिसाब से ख्ले कुकीज जो है वो भी कम है कम है मतलब नहीं है यह नहीं है और यह कुकीज है कच्चे मिट्टी में अभी पेबल पॉट है और सौसर है दो-चार पीस घुलक मिल सकता है और यह है मुलतानी का यह एक कस्टमाइज पार्सल है इसका डिटल मैं अल्रेटी दिखा चुकी हूं तो इसको और नहीं दिखाएंगे क्योंकि यह पैकिंग नहीं हुआ है का इंफार्मेशन के बाद टेकिंग करेंगे तो इसलिए यह परा था यह गया नहीं तो इसलिए हमने दिखा दिया अभी स्लेट स्टोन मैंने अभी डाला देखिए कैसे यह अपने आप खुल रहा है मैंने इसको हाथ भी नहीं लगाया तो इस से देखिए यलो लेड़ भी खुल गया है तो चलिए यहां पी पार्सल है मैं दिखा दू तू थर्टी रुपीज वाला जो ओफर था हमारा वह ओफर है अभी तो वह आपको मिल सकता है जिसमें जैसे इन्होंने लिया है कलकात्ता क्लेपोट और पंजाब की मिट्टी मैं दुनों को हाथ में उठा के दिखा दीती हूँ यह है पंजाब की मिट्टी ओडिजिनल जो पंजाब से आता है वही मिट्टी है यह और उसके साथ इनक ती रूपीज वाला पार्सल विदाउट बाबल इसमें क्लेपट बाबल नहीं लगेगा यहां पर एक पार्सल है देख लीजिए अभी हमारा रोस्टेड नाकुमट का स्टॉक बहुत ही ज्यादा अच्छा है इन बिक चंक्स मीडियम चंक्स है छोटे चंक्स बहुत ही कम है और ड्राइफ्रूट भी इस बार एवेलेबल है बहुत ही क्रंची में देखिए हमारा जो रोस्टेड नाकुमट है उसमें रेड रोस्टेड भी मिक्स्ट है हम इसको अलग नहीं कर रहे हैं मैं एक पीस यहां से लेके आपको दिखाती हूं यह बहुत ही क्रंची वाला थोड़ा सा बसन कम हो रहा था तो मैंने एक स्टोन का टुकुरा दे दिया है मैं चाछा यह पे पारिसल है तो उन्होंने वही देखके मुझे आड़र किया है इसमें कलकता क्लेपॉर्ट है डोल है गुलत है सौसर है टोपी है यह कस्टोमएज़ आड़र है और उसके साथ बाकी का बजन में यह टाइनियस पॉट है जो टाइनियस पॉट अभी मैंने पानी में डाला है निकल तो यह पार्सल जो है यह 300 रुपीज है विद बबल्स 300 रुपीज में आपको टाइनियस पॉट भी यहाँ पे बहुत सारा मिल रहा है आप लोग देख लीजे अच्छा और क्या है यहाँ पे पार्सला यह 230 रुपीज वाला पार्सला जिसमें कच्चे में लिया है कच्चे स्मोकी में मैंने कहा अभी यह पेबल पॉट होगा गुल अभी आपको पेबल पॉट और सॉसर यह सब मिल जाएगा कच्चे मिटी स्मोकी में और यहाँ पर इन्होंने लिया है टाइनियस पॉट लेकिन इन्होंने उसके साथ एक दो पिस टाइनी भी हमने मिक्स्ट कर दिया है लेकिन इनका स्टॉक बहुत ही सॉप्ट है मतलब यह बहुत सॉप्ट उन्होंने मांगा है तो मैंने थोड़ा नौन स्मोकी थोड़ा हलका स्मोकी सब मिक्स्ट में कर दिया है यह स्टॉक भी आवेलेबल है हमारे पास इसका कच्चा स्टॉक भी आवेलेबल है और यहाँ पे हैं वाइड ब्रोकेन जिसका मैंने वीडियो कल डा एंगा है लम लॉंग में तोरेंगे नहीं मैं आपको एक एक हर की निकाल के दिखा देती हुंए यह बहुत ही सॉफ्ट बाला जो स्टॉक है अभी मैंने एक पानी में डाला है आप लोग देख रहा है ये छोटर है इसको तोटे हैं यह सॉफ्ट बाला स्टॉक है तो यह उनक है इसमें 230 रुपीज वाला पार्सल है जिसमें उन्होंने 500 ग्राम स्टोन लिया है 500 ग्राम स्टोन लिया है जिसमें ब्लैक स्टोन देखिए ब्लैक और वाइट का फोटो भेज के इन और रखिया है ब्लैक स्टोन ऐसा स्टोप व्हों निकला था अभी भी कुछ है नहीं है ऐसा नहीं लेकर अंधर का कैसा होता है हमें भी पता नहीं होता है जब हम तोड़ते है तब मिक्स क्ली पोट यह पूरा 220 रूपीज बदा पार्सेला है वाइट स्टोन आप लोग देख लीजे ये भी बहुत सॉप्ट में है और यहां पर बन केजी कोलकाता क्लेपर उन्होंने अलग से लिया है यह दिखे कोलकाता क्लेपर अभी का स्टॉक बहुत अर्थी है इसका इतना ओडर है मैं दिखा रही हूं हर दिन बहुत सार और निकल रहा है तो इसलिए इसका बहुत सार और है और बन भी रहा है तो चलिए मैं यहाँ से इसको उठा लेती हूं जो स्टोन मैंने पानी में डाल के रखा था और देखे उठाते उठाते इसका लेयार निकल गया है पहले मैं टाइनियस पॉट को दिखा दूँ यह देखी यह टाइनियस पॉट का स्टॉक है और यह नॉन स्मोकी में है और जो लिटल स्मोकी में है वो थोड़ा-थोड़ा शायद मिल्ट हो जाए बहुत ही सॉफ्ट और अर्थी वाला स्टॉक है यह वन केजी थ्री लीटि करूक फिर से बाइस बनाएंगे यह इस चोटे चोटे पीस निक अधिस बनाता है यह वह आलूम है यह यूनिक चीज बनाता है तो इसका प्राइस यह भी दिए बढोले के उब हएं ब्रकण के उपनी कि रख रहे हैं इसके से उन्हाटए पी accomp dough गर्ण तिक है अभी मैं स्टोन को देखती हूं देखिए यह जो उपर का लियर है यह एकदब मिट्टी है देखिए यह खुल गया है यह वाइट का स्टॉक है लेकिन देखिए अंदर पिंक पिंक कलर का लियर है अगर बहुत ही सॉप्ट है और पानी देखिए पूरा नीचे कि आवाज भी नहीं आएगा यह देखिए कि इसमें से आपको आवाज भी नहीं आएगा ऐसा शॉप्ट स्टॉक है लेकिन कुछ-कुछ क्रश्टी स्टॉक भी मिक्स्ट में है तो मैं आपको दिखा दू यह सॉप्ट वाला स्टॉक है और एक स्टॉक को टोड़ते हैं इसका बहुत सार और है मैंने यह आप एक केजी ओलेड उठा दिया है और उठाएंगे उसका वीडियो भी आप लोगों को दिखाएंगे ठीक है तो फ्रेंज चलते है अभी और यह देखिए यह टाइनियस पॉट का स्टॉक है ब्रोकन के उपर मैंने रखा है कितना क्यूट लग रहा है देखनी में गिद गया है यह देखिए यह देखिए तक पूरी जच्छा बाब करेंगे मैं कोशिश कर दिए एक बर ऐसे उठा के इसका एक छोटा सा फोटोर मेल लो यह देखिए तो फ्रेंड्स अभी के लिए बाइबाई एंड टेक क्यार हमारा जो नेक्स वीडियो आएगा डिजर्माट चैनल पर उस पर भी आपको कुछ ना कुछ नियू आफर मिलेगा